स्वागत है आपका Shivam ki ganit में। अगर आप EMRS की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए कंप्यूटर की क्लास लेके आए हैं। ये क्लास कंप्यूटर के विकास से संबंधित है, तो आप लोग वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। तो आइए चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट जनरेशन ऑफ कंप्यूटर, तो कंप्यूटर की पहली पीढ़ी, तो कंप्यूटर की पहली पीढ़ी का विकास कब हुआ था? तो कंप्यूटर की पहली अवधि उन्नीस सौ सैंतीस से उन्नीस सौ तिरपन तक मानी जाती है। तो कंप्यूटर की पहली पीढ़ी कब से कब तक मानी जाती है? तो कंप्यूटर की पहली पीढ़ी मानी जाती है उन्नीस सौ सैंतीस से उन्नीस सौ तिरपन के बीच मानी जाती है। तो ये कब से कब तक मानी जाती है? तो ये उन्नीस सौ सैंतीस से उन्नीस सौ तिरपन के बीच तक मानी जाती है। और दुनिया का सबसे पहला और बड़ा कंप्यूटर कौन सा बना था? तो ये बना था ENIAC। कौन सा कंप्यूटर बना था? तो ये बना था ENIAC बना था। तो इसके जिसका पूरा नाम क्या था? तो इसका पूरा नाम था electronic numerical integrator and computer. क्या नाम था प्रथम कंप्यूटर का? तो इसका नाम था electronic numerical integrator and computer का निर्माण हुआ। तो सबसे पहले कौन सा कंप्यूटर बना था? तो ये बना था ENIAC बना था। ये और कब बना था? तो ये बना था उन्नीस सौ सैंतीस से उन्नीस सौ तिरपन तिरपन के बीच में। यह computer fully electronic digital computer था। तो यह कैसा कंप्यूटर था? तो यह पूरा फुली इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर था। जनरेशन ऑफ कंप्यूटर की शुरुआत यहीं हुई। तो कंप्यूटर के विकास की शुरुआत कहाँ से हुई है, यानी कब से हुई है? तो कंप्यूटर के विकास की शुरुआत शुरुआत प्रथम पीढ़ी यहीं से हुई है, उन्नीस सौ सैंतीस से उन्नीस सौ तिरपन से हुई है। इस पीढ़ी के कंप्यूटरों में मेमोरी के लिए क्या इस्तेमाल किया जाता था? तो वैक्यूम ट्यूब का उपयोग किया जाता था। तो प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटरों में किसका इस्तेमाल किया जाता था मेमोरी के लिए? तो ये किया जाता था वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल किया जाता था। तो वैक्यूम ट्यूब के कारण कंप्यूटर आकार में बहुत बड़े और सीमित मेमोरी वाले और अधिक बिजली का खर्च करते थे। इन कंप्यूटरों में बड़ी मात्रा में गर्मी भी उत्पन्न होती थी। किस कारण गर्मी गर्मी उत्पन्न होती थी? तो ये वैक्यूम ट्यूब के बने होते थे, इसलिए ये बहुत अधिक जगह भी घेरते थे और ये आकार में बड़े भी होते थे और इस इनकी मेमोरी भी सीमित होती थी। तो प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर किस प्रकार के कंप्यूटर थे? तो ये वैक्यूम ट्यूब के बने होते थे, वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल किया जाता था। और प्रथम पीढ़ी का कंप्यूटर फर्स्ट कौन सा था? तो ये ENIAC था, जिसका पूरा नाम था electronic numerical integrator and computer था। चलिए आगे देखते हैं और पहली पीढ़ी के कंप्यूटर की विशेषताएं। तो चलिए पहली पीढ़ी के कंप्यूटर की विशेषताएं देख लेते हैं। तो ये इनमें विशेषताएं क्या क्या थी? तो ये वैक्यूम ट्यूब द्वारा निर्मित थे और ये मशीनी इनमें मशीनी भाषा का प्रयोग किया जाता था और ये बहुत ही अधिक महंगे होते थे और आकार में ये आकार में भी बहुत बड़े होते थे और ये अधिक वजनी वजनी और धीमी गति से भी कार्य करते थे और उनमें एसी सप्लाई की आवश्यकता होती थी और अधिक मात्रा में भी ये बिजली का प्रयोग करते थे। और इनमें इनपुट और आउटपुट के लिए किसका प्रयोग करते थे? पंच कार्ड और चुंबकीय टेप का प्रयोग करते थे। तो प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटरों में इनपुट और आउटपुट के लिए किसका प्रयोग करते थे?
तो इनमें प्रयोग करते थे पंच कार्ड और चुंबकीय टेप का प्रयोग करते थे। और प्रथम प्रकार पहली पीढ़ी के कंप्यूटर में किसके बने द्वारा निर्मित किए जाते थे? ये वैक्यूम ट्यूब के द्वारा निर्मित किए जाते थे। और इसमें कौन सी भाषा का प्रयोग करते थे? तो इनमें करते थे मशीनी भाषा का प्रयोग करते थे। चलिए आइए पहली पीढ़ी के कंप्यूटरों में इंपॉर्टेंट देख लेते हैं। तो पहली पीढ़ी के कंप्यूटर कौन कौन से बनाए गए थे? तो पहली पीढ़ी कंप्यूटर में बनाए गए थे ई एन आई सी बनाया गया था, ई डी वी ए सी बनाया गया था, E D S A C बनाया गया था और यूनिवैक बनाया गया था, मार्क वन बनाया गया था। तो पहली पीढ़ी के कंप्यूटर के नाम क्या क्या हैं? तो ये याद रख लेना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कौन कौन से कंप्यूटर थे? तो वो थे ई एन आई ए सी था, ई डी वी ए सी था, ई डी एस ए सी था और यूनिवैक था और मार्क वन था। चलिए अगली पीढ़ी के कंप्यूटर की देखते हैं। दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर यानी कि second generation of computer, computer की दूसरी पीढ़ी। तो कंप्यूटर की दूसरी पीढ़ी कब से कब तक है? तो कंप्यूटर की दूसरी पीढ़ी मानी जाती है उन्नीस सौ चौवन से उन्नीस सौ बासठ तक। तो दूसरी पीढ़ी का प्रारंभ कब से हुआ था? तो ये हुआ था उन्नीस सौ चौवन से उन्नीस सौ बासठ के बीच दूसरी कंप्यूटर की दूसरी पीढ़ी मानी जाती है। और तो दूसरी पीढ़ी में क्या हुआ था, इन्होंने वैक्यूम ट्यूब की जगह किसका प्रयोग होने लगा था? तो वैक्यूम ट्यूब की जगह ट्रांजिस्टर का प्रयोग होने लगा था। तो दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर में किसका प्रयोग होता था? तो दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटरों में प्रयोग होता था ट्रांजिस्टर का प्रयोग होता था। किसकी जगह प्रयोग होते थे? तो ये वैक्यूम ट्यूब की जगह ट्रांजिस्टर का प्रयोग करते थे। ट्रांजिस्टर, ट्रांजिस्टर का विकास विलियम शॉकले ने किया था। किसने किया था? विलियम शॉकले ने किया था। ये कब किया था? तो ये किया था उन्नीस सौ सैंतालीस में किया था। तो ट्रांजिस्टर का विकास किसने किया था? तो ये किया था विलियम शॉकले ने किया था। और ये कब किया था? तो ये किया था उन्नीस सौ सैंतालीस में किया था। इस पीढ़ी के कंप्यूटरों में चुंबकीय कोर का उपयोग प्राइमरी मेमोरी और चुंबकीय टेप और चुंबकीय डिस्क का उपयोग सेकेंडरी मेमोरी के लिए किया गया था। तो सेकेंड पीढ़ी के कंप्यूटरों में प्राइमरी प्राइमरी मेमोरी के लिए किसका प्रयोग किया गया था? तो ये किया गया था चुंबकीय कोर का। और सेकेंडरी मेमोरी के लिए किसका प्रयोग किया गया था? तो ये किया गया था चुंबकीय टेप और चुंबकीय डिस्क का प्रयोग किया गया था। कंप्यूटर की दूसरी पीढ़ी में दो प्रकार के ऑपरेटिंग सिस्टम का उपयोग किया गया था। तो द्वितीय पीढ़ी के कंप्यूटर में कितने प्रकार के ऑपरेटिंग सिस्टम का प्रयोग किया गया था? तो ये किया गया था दो प्रकार के ऑपरेटिंग सिस्टम का प्रयोग कब से शुरू किया गया था? तो ये किया गया था दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर से दो ऑपरेटिंग सिस्टम का प्रयोग किया गया था। पहला था बैच प्रोसेसिंग और दूसरा कौन सा था? Multi programming operating system. तो मल्टी प्रोग्रामिंग ऑपरेटिंग सिस्टम कब से शुरू हुआ था? तो ये शुरू हुआ था दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर से शुरू हुआ था मल्टी प्रोग्रामिंग ऑपरेटिंग सिस्टम। और पहला क्या था? Batch processing.
दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर की विशेषताएँ देख लेते हैं। तो आइए दूसरी पीढ़ी कंप्यूटर की विशेषताएँ देख लेते हैं। तो ये क्या था? तो दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर ट्रांजिस्टर से निर्मित थे। तो दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर किससे बने थे? तो ये ट्रांजिस्टर से बने थे। पहली पीढ़ी की तुलना में ज़्यादा विश्वसनीय थे और इसमें असेंबली, हाई लेवल लैंग्वेज और फोर्ट्रान कोबल का उपयोग किया जाता था। तो इसमें कौन सी भाषा का प्रयोग किया जाता था? तो इसमें प्रयोग किया जाता था असेंबली, हाई लेवल लैंग्वेज और फोटोन और कोबल जैसी भाषा का प्रयोग किया जाता था। तो फोटोन भाषा का प्रयोग किसके लिए किया जाता था? तो फोटोन भाषा का प्रयोग किया जाता था साइंस के लिए। किसके लिए प्रयोग किया जाता था? ये साइंस के लिए प्रयोग किया जाता था। और कोबोल भाषा का प्रयोग किसके लिए किया जाता था? तो ये किया जाता है व्यवसायिक कार्य के लिए प्रयोग किया जाता था। तो कोबोल भाषा का प्रयोग व्यवसायिक भाषा कार्य के लिए और फोटोन का प्रयोग किया जाता था साइंस के कार्य के लिए किया जाता था। और ये पहली पीढ़ी की तुलना में आकार में छोटे थे, यानी कि पहली पीढ़ी के कंप्यूटर बहुत बड़े थे और दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर बहुत छोटे थे, मतलब आकार में थोड़े छोटे हो गए थे और इनमें कम गर्मी उत्पन्न होती थी। तो इनमें गर्मी भी कम उत्पन्न होती थी और ये पहली पीढ़ी की तुलना में कम बिजली खर्च करते थे और इनमें पहले की कंप्यूटरों से ये तेज़ थे, यानी कि प्रथम पीढ़ी कंप्यूटरों से ये दूसरे वाले तेज़ थे और इन और इनमें भी एसी की आवश्यकता होती थी। चलिए आइए और दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटरों को भी देख लेते हैं कौन कौन से थे। तो दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर कौन कौन से थे? तो दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर थे आई बी एम सोलह सौ बीस, आई बी एम सात हज़ार चौरानवे, सी डी सी सोलह सौ चार, सी डी सी छत्तीस सौ और यूनिवैक ग्यारह सौ आठ। तो दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर कौन कौन से थे? तो दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर थे आई बी एम सोलह सौ बीस, आई बी एम सात हज़ार चौरानवे और सी डी सी सोलह सौ चार और सी डी सी छत्तीस सौ और यूनि यूनिवैक ग्यारह सौ आठ थे। तो ये दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटरों के नाम थे जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, आप लोग याद जरूर कर लेना। चलिए आइए तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर को देख लेते हैं। Third generation of computer, computer की तीसरी पीढ़ी में क्या था? तो कंप्यूटर की तीसरी पीढ़ी कब से कब तक थी? तो कंप्यूटर की तीसरी पीढ़ी थी उन्नीस से उन्नीस सौ बहत्तर के बीच। तो कंप्यूटर की तीसरी पीढ़ी कब से कब तक थी? तो ये थी उन्नीस से उन्नीस सौ बहत्तर के बीच की थी। तो तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटरों में क्या प्रयोग होता था? इन्होंने इसमें ट्रांजिस्टर की जगह आईसी का प्रयोग होने लगा। किसका प्रयोग होने लगा ट्रांजिस्टर की जगह? आईसी का प्रयोग, यानी कि आईसी का फुल फॉर्म क्या था? तो इसका नाम फुल फॉर्म था इंटीग्रेटेड सर्किट। तो आईसी का आविष्कार किसने किया था? तो ये किया था जेएस किल्बी ने किया था। किसने किया था? जेएस किल्बी ने किया था। तो आईसी का विकास किसने किया था? तो ये किया था जेएस किल्बी ने किया था। इसमें ट्रांजिस्टर को छोटा करके सिलिकॉन चिप पर रखा जाता था। तो इसमें ट्रांजिस्टर को क्या किया जाता था? सिलिकॉन चिप पर छोटा करके रखा जाता था, जिसके कारण कंप्यूटर की गति और दक्षता में काफ़ी वृद्धि हुई थी। तो जिसके कारण कंप्यूटर की गति और दक्षता में काफ़ी वृद्धि हुई थी। तो इंटीग्रेटेड सर्किट का आविष्कार किसने किया था? तो इन्होंने किया था जैक किल्बी ने किया था। किन्होंने किया था? जैक किल्बी ने किया था।
और इस पीढ़ी के कंप्यूटरों में रिमोट प्रोसेसिंग, टाइम शेयरिंग और मल्टी प्रोग्रामिंग ऑपरेटिंग सिस्टम का प्रयोग हुआ था। तो ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। क्या हुआ था इसमें? रिमोट प्रोसेसिंग, टाइम शेयरिंग और मल्टी प्रोग्रामिंग ऑपरेटिंग सिस्टम का उपयोग हुआ था। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि टाइम शेयरिंग का प्रयोग किस कंप्यूटर की किस पीढ़ी से हुआ था? तो ये हुआ था कंप्यूटर की तीसरी पीढ़ी से। तो टाइम शेयरिंग का प्रयोग कब से हुआ था? तो ये हुआ था कंप्यूटर की तीसरी पीढ़ी से हुआ था और मल्टी प्रोग्रामिंग भी ऑपरेटिंग सिस्टम का प्रयोग हुआ था। और तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर में किसका प्रयोग किया गया था? तो ये प्रयोग किया गया था आईसी का, यानी कि इंटीग्रेटेड सर्किट का प्रयोग किया गया था। ये किसकी जगह प्रयोग किए गए थे? तो ये प्रयोग किए गए थे ट्रांजिस्टर की जगह आईसी का प्रयोग किया गया था। चलिए आइए आगे और देखते हैं तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर की विशेषताएं। तो तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर की विशेषताएं देख लेते हैं। तो तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर की विशेषताएं क्या थी? तो इन, इनमें इंटीग्रेटेड सर्किट यानी कि आईसी का प्रयोग किया जाने लगा। किसकी जगह पर? तो इनमें आईसी का प्रयोग किया जाने लगा। ट्रांजिस्टर की जगह पर इनमें आईसी का प्रयोग किया जाने लगा। ये पहली और दूसरी पीढ़ी की तुलना में ज़्यादा विश्वसनीय थे। ये क्या थे? पहली और दूसरी पीढ़ी की तुलना में ज़्यादा विश्वसनीय थे और आकार में छोटे और लेकिन रखरखाव में अभी भी कठिन था। ये भी आकार में छोटे तो हो गए लेकिन रखरखाव में अभी भी ये कठिन ही थे। अन्य पीढ़ी की तुलना में ऊर्जा की खपत कम थी। तो तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर में क्या था कि अन्य पीढ़ी की तुलना में इनमें ऊर्जा की खपत कम होने लगी। इनमें भी अभी भी एसी की आवश्यकता होती थी। और तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर से किसका? माउस और कीबोर्ड का प्रयोग होने लगा। तो माउस और कीबोर्ड का प्रयोग कौन सी पीढ़ी से हुआ था? तो माउस और कीबोर्ड का प्रयोग हुआ था वो तीसरी पीढ़ी से हुआ था। तो माउस और कीबोर्ड का प्रयोग कब से हुआ था? तो ये हुआ था कि तीसरी पीढ़ी से हुआ था। कंप्यूटर की तीसरी पीढ़ी से माउस और कीबोर्ड का प्रयोग होने लगा था। हाई लेवल लैंग्वेज जैसे फोर्ट्रान फर्स्ट टू फाइव तक कोबॉल, पास्कल, बेसिक, एल्गो एल्गोल का उपयोग हुआ था। तो high language high level language का प्रयोग कब से हुआ था? तो ये हुआ था तीसरी पीढ़ी कंप्यूटर से, जिसमें कौन कौन सी भाषाएं थी? तो ये फोर्ट्रान फर्स्ट टू फाइव थी, कोबोल थी, पास्कल थी, बेसिक थी, एल्गोल थी का उपयोग हुआ था। चलिए आगे और देख लेते हैं कंप्यूटर, तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर देख लेते हैं। तो तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर कौन कौन से थे? तो ये I B M three sixty series था। कौन सा था? I B M three sixty series था। और हनीवेल था जो 6000 सीरीज थी, और PDP personal data processor था, और आईबीएम तीन सौ सत्तर बटे एक सौ अड़सठ था, और टीडीसी तीन सौ सोलह था। तो कौन कौन से कंप्यूटर थे तीसरी पीढ़ी में? तो ये थे आईबीएम 360 सीरीज और हनीवेल 6000 सीरीज और PDP personal data processor IBM तीन सौ सत्तर बटे एक सौ अड़सठ और टीडीसी तीन सौ सोलह थे। तो आप लोगों को वीडियो कैसी लगी? अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और ऐसी क्लासेस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।